ए वेडनेसडे जैसी ज़बरदस्त फिल्म से चौंकाने वाले निर्देशक नीरज पांडे की अगली फिल्म स्पेशल 26 अस्सी के दशक में घटी कुछ ठगी की घटनाओं पर आधारित है। उस दौर में संचार के साधन इतने सशक्त नहीं थे, लिहाजा इस तरह की घटनाओं को अंजाम देना आसान बात थी। काला धन जमा करने वाले नेताओं और व्यापारियों के यहाँ कुछ लोगों का एक गैंग नकली सीबीआई ऑफिसर, इनकम टैक्स ऑफिसर बनकर छापा मारता है और नगद गहने जब्त कर लेता है। बात इसलिए बाहर नहीं आती क्योंकि शिकार खुद अपराधी है। वे मन महसूस कर रह जाते हैं। इन चालाक अपराधियों को स्पेशल 26 में हीरो बनाकर पेश किया है, क्योंकि वे एक तरह से रॉबिन हुड की तरह हैं, जो अमीरों को लूटते थे। ये बात और है कि वे गरीबों में पैसा बांटते नहीं थे। स्पेशल 26 एक ऐसी थ्रिलर मूवी है जिसमें हिंसा का कोई स्थान नहीं है। यहाँ चोर और पुलिस दिमागी चालों से एक दूसरे का सामना करते हैं। फिल्म के पहले हिस्से में नकली अफसरों के दो किस्से दिखाए गए हैं कि किस तरह से अपना काम करते हैं। उनकी बॉडी लैंग्वेज, चेहरे के भाव, कागजी कार्रवाई और अकड़ बिल्कुल असली पुलिस ऑफिसरों की तरह होती है। फिल्म में रोचकता तब बढ़ जाती है जब वसीम नामक असली और ईमानदार सीबीआई अफसर इन्हें पकड़ने के लिए पीछे लग जाता है। चूँकि नकली सीबीआई के खिलाफ कोई मामला दर्ज नहीं है, इसलिए वह इन्हें रंगों हाथ पकड़ने की फिराक है। वसीम को इनके अगले कदम का पता चल जाता है जब वे मुंबई की एक प्रसिद्ध ज्वेलरी शॉप पर छापा मारने वाले होते हैं। वसीम कामयाब होता है या अक्षय कुमार की गैंग, इसका पता एक लंबे क्लाइमैक्स के बाद पता चलता है। नीरज पांडे का प्रस्तुतिकरण बताता है कि उन्होंने इस दिशा में काफ़ी नाम किया है। उन्होंने न केवल सरकारी ऑफिसर्स के कामकाज करने के तरीके को सूक्ष्मता के साथ पेश किया है, बल्कि 1987 का दौर भी लाजवाब तरीके से पेश किया है। इसका श्रेय आर्ट डायरेक्टर को भी जाता है। नंबर घुमाने वाले और कार्डलेस फोन, बड़े ब्रीफकेस, फिएट एम्बेसडर और Impala car, Lambretta scooter, currency note, समाचार पत्र और पत्रिकाएँ, फिल्मों के पोस्टर्स, मल शूटिंग शर्टिंग और थ्रिल कोल्ड ड्रिंक के विज्ञापन विश्वसनीयता को बढ़ाते हैं। नीरज ने कहानी को ज़्यादा उलझाने के बजाय सीधे तरीके से कहा है। चोर पुलिस के इस खेल को रोचकता के साथ पेश किया गया है और इंटरवल के बाद तो फिल्म सीट पर बैठे रहने के लिए मजबूर कर देती है। क्लाइमैक्स में एक ट्विस्ट दिया है जो अच्छा लगता है, लेकिन कहानी को थोड़ा कमज़ोर करता है। फिल्म में हीरोइन भी नहीं होती तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अक्षय कुमार जैसे स्टार के कारण हीरोइन रखना शायद मजबूरी हो। यह काम अधूरे मन से किया गया है। अक्षय और काजल की लव स्टोरी में भी थ्रिल पैदा करने की कोशिश की गई है, लेकिन यह ट्रैक उतना प्रभावी नहीं बन पाता है। इस तरह गानों की भी कोई ज़रूरत नहीं थी। अक्षय कुमार का किरदार ठगी क्यों करता है, इसका कारण भी नहीं बताया जाता तो खास फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनके साथियों का भी इतिहास नहीं बताया गया। फिल्म के संवाद और कुछ सीन उल्लेखनीय हैं। एक ईमानदार अफसर अपने बैंक से पैसे बढ़ाने की बात करते हुए कहता है कि अब उसे घर का खर्च उठाने में परेशानी आ रही है, यदि पैसा नहीं बढ़ा तो वह रिश्वत लेना शुरू कर देगा। इस सीन को हास्य के पुट के साथ पेश किया गया है, लेकिन इसका असर गहरा है। इसी तरह अक्षय और अनुपम खेर का इंटरव्यू लेने वाले सीन मनोरंजक हैं। अनुपम खेर के ढेर सारे बच्चे रहते हैं और इसके पीछे ये तर्क देते हैं कि उनकी जवानी के समय टीवी नहीं था। संभव है कि भारत की जनसंख्या ज़्यादा होने के कारण यह भी हो।
एक्टिंग के मामले में यह फ़िल्म सशक्त है। अक्षय कुमार ने अपना काम पूरी संजीदगी के साथ किया है। एक रौबदार और आत्मविश्वास से भरे अफसर के रूप में वे बेहद जमे हैं। ओ माय गॉड के बाद स्पेशल 26 में भी अभिनय कर अक्षय ने बताया कि वे मसाला फ़िल्मों के साथ लीक से हटकर बनने वाली फ़िल्मों के लिए भी तैयार हैं। अनुपम खेर ने लंबे समय बाद यादगार अभिनय किया है। नकली अफसर के रूप में वे बेहद रौबदार नज़र आते हैं, लेकिन दूसरे पल ही वे डरपोक बन जाते हैं। पूरी फ़िल्म में उन्हें यह खौफ सताता रहता है कि कहीं वे पकड़े न जाएँ। इस भय को उन्होंने बेहतरीन तरीके से पेश किया है। Manoj Bajpai की फ़िल्म में एंट्री होते ही फ़िल्म का स्तर बढ़ जाता है। एक कड़क और ईमानदार पुलिस ऑफिसर के रूप में मनोज का अभिनय देखने लायक है। काजल अग्रवाल का काम ठीक है। राजेश शर्मा, किशोर कदम और दिव्या दत्ता को कम मौका मिला है, लेकिन ये सब अपनी उपस्थिति दर्ज कराते हैं। स्पेशल 26 कई कारणों से देखने के लायक है।
स्पेशल 26 एक भारतीय बॉलीवुड फ़िल्म है, जिसका निर्देशन नीरज पांडे ने किया है। इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Kajal अग्रवाल, जिमी शेरगिल, Manoj Bajpai, Anupam Kher और दिव्या दत्ता मुख्य किरदार में हैं। इस फ़िल्म का बजट था बयालीस करोड़ रुपए और इसकी कुल कमाई हुई थी सत्तर करोड़ रुपए। फ़िल्म एक गुट से आरंभ होती है, जिसमें अजय यानी अक्षय कुमार, शर्मा यानी अनुपम खेर, जोगिंदर यानी राजेश शर्मा और इकबाल यानी किशोर कदम काम करते हैं। यह एक ऐसा गुट है जो नकली सीबीआई अधिकारियों का भेष धर कर जगह जगह रेड डालता है और फिर सारा माल लेकर उड़ जाता है। एक ऐसी ही रेड में नकली सीबीआई वाले सारा माल लेकर फुर्र हो जाते हैं और फंस जाता है असली पुलिस वाला रणबीर सिंह यानी जिमी शेरगिल। रणबीर को जब इस बात का एहसास होता है कि उसे बेवकूफ़ बनाया गया, तब तक बहुत देर हो चुकी थी। रणबीर को उसकी लापरवाही के लिए उसके पद से निलंबित कर दिया जाता है। रणबीर बार बार यह कहता है कि उसकी कोई गलती नहीं है, लेकिन उसकी एक नहीं सुनी जाती। फिर वो असली सीबीआई का सहारा लेता है ताकि वो इस नकली सीबीआई को पकड़ सके। रणबीर सिंह असली सीबीआई ऑफिसर वसीम यानी Manoj Bajpai से वादा करता है कि वो इस नकली गुट को पकड़ने में जी जान लगा देगा। इस बीच नकली सीबीआई बनकर अजय और शर्मा अपनी रेड जारी रखते हैं और हर बार इसलिए बच जाते हैं क्योंकि जिनके घर में रेड पड़ती है वो इस डर से पुलिस में शिकायत दर्ज नहीं करवाते, क्योंकि ऐसा करने से उनके काले धन की सच्चाई सबके सामने आ जाएगी। अजय और शर्मा ने मिलकर एक स्पेशल 26 की टीम बनाई, जिसमें वसीम के भी कुछ लोग शामिल हो गए। रणबीर सिंह किसी तरह से शर्मा का पता लगाने में कामयाब हो जाता है। शर्मा अपना मुँह असली सीबीआई अफसर वसीम के आगे खोल देता है और रोते हुए कहता है कि यह उसकी गलतियाँ थी, लेकिन वह क्या कर सकता है। वसीम अजय को पकड़ने के लिए उसे कहता है कि यदि वह जीवित रहना चाहता है तो उसे अब वैसे ही करना होगा जैसा कार्यक्रम उन्होंने तय किया था। अजय और शर्मा स्पेशल 26 की टीम को अगले दिन का पूरा कार्यक्रम समझा देते हैं। इधर वसीम उस जौहरी के पास पहुँचता है जहाँ स्पेशल 26 की टीम छापा मारने वाली होती है।
वहाँ से वो सब सामान दूसरी जगह पर विस्थापित करवा देते हैं और नकली सामान रखकर अपने ही आदमियों को वहाँ के कर्मचारियों के रूप में नियुक्त कर देता है। इधर अजय और शर्मा अपनी स्पेशल 26 को विशेष बस से वहाँ उस जौहरी की दुकान पर भेज देते हैं, जहाँ छापा मारना है और सलाह देते हैं कि बस से तब तक मत उतरना जब तक वो वहाँ पहुँच नहीं जाते। बस के काफ़ी देर तक वहाँ रुके रहने के पश्चात पता चलता है कि अजय और शर्मा ने उस दुकान को लूट लिया है, जहाँ वसीम ने जौहरी की दुकान का सामान रखवाया था। स्पेशल 26 के संगीत के रूप में एम एम कीरवानी द्वारा रचित पाँच गीत हैं। एवं एक गाना गोरे मुखड़े हिमेश रेशमिया द्वारा रचित है। फ़िल्म के गीत इरशाद कामिल और शब्बीर अहमद द्वारा लिखे गए हैं। एल्बम के सभी अधिकार टी सीरीज़ के पास हैं।
Akshay Kumar और Anupam Kher starrer film special 26 एक सत्य घटना पर आधारित है। हालाँकि उस फ़िल्म में चार लोगों को नकली सीबीआई इंस्पेक्टर बनकर पुलिस की एक ज्वेलरी शॉप लूटते दिखाया गया था, लेकिन असलियत में इस चोरी को अंजाम सिर्फ़ एक आदमी ने दिया था, जिसका नाम था मोहन सिंह। 19 मार्च 1987 को मुंबई पुलिस हेडक्वार्टर में एक फ़ोन कॉल आया था। फ़ोन करने वाले ने बताया कि शहर के सबसे बड़े ज्वेलरी स्टोर ओपेरा हाउस में सीबीआई की एक टीम छापा मारा है और टीम का लीडर लाखों के जेवरात लेकर गायब हो गया है। फ़ोन सुनकर जब पुलिस टीम वहाँ पहुँची तो उन्होंने देखा कि सीबीआई की पूरी टीम वही थी, बस उनका लीडर गायब था, जिसका नाम मोहन सिंह बताया गया। पता चला कि दरअसल पूरी टीम फर्जी है और ये ज्वेलरी स्टोर लूटने के लिए ही बनाई गई थी। दरअसल मोहन सिंह ने 18 मार्च को एक अंग्रेज़ी अखबार में विज्ञापन निकलवाया था, जिसमें इंटेलिजेंस ऑफिसर और सिक्योरिटी ऑफिसर की पोस्ट के लिए जुझारू और सक्रिय लोगों की रिक्वायरमेंट दी गई थी। इन्हीं पदों के लिए उम्मीदवार को एक बड़े मुंबई के ही एक बड़े होटल में इंटरव्यू के लिए बुलाया गया था। उम्मीदवार वहाँ आए और बाकायदा उनका साक्षात्कार हुआ और 26 लोगों को चुना गया। इसके बाद शुरू हुआ असली ड्रामा। इन चुने गए लोगों को आइडेंटिटी कार्ड दिए गए और एक बस में बैठाकर ओपेरा हाउस ले जाया गया। एक सोचा समझा योजना के तहत जब मोहन सिंह ने कहा कि सीबीआई की टीम रेड डालने आई है तो ओपेरा हाउस के मालिक प्रताप जावेरी बेहद डर गए। इसी वजह से उन्होंने किसी प्रकार का विरोध नहीं किया। उनके कुछ समझने से पहले, संभलने से पहले अफरा तफरी का फ़ायदा उठाकर मोहन सिंह स्टोर से लाखों के जेवरात लेकर वहाँ से निकल गया। खास बात यह है कि सारी घटना स्पष्ट हो जाने के बावजूद मोहन सिंह आज तक नहीं पकड़ा गया और इसीलिए इस घटना को पुलिस एक परफेक्ट क्राइम मानती है। स्पेशल 26 जिसमें मुख्य भूमिकाएँ निभाई हैं अक्षय कुमार, मनोज बाजपेयी, अनुपम खेर, जिमी शेरगिल, दिव्या दत्ता और काजल अग्रवाल ने। स्पेशल 26 वर्ष 1987 में सच्ची घटनाओं पर आधारित है, जब मोहन सिंह नाम के एक शख्स ने अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर नकली सीबीआई ऑफिसर बनकर देश के कई शहरों में रेड डाली थी और करोड़ों का माल लेकर चंपत हो गया था। फ़िल्म में भी अजय यानी अक्षय कुमार अपनी टीम के साथ कुछ ऐसी ही फर्जी रेड डालते हैं और असली सीबीआई ऑफिसर वसीम यानी मनोज बाजपेयी को चकमा देते रहते हैं। नीरज पांडे अच्छे निर्देशक हैं, यह बात उन्होंने अपनी पहली ही फ़िल्म ए वेडनेसडे में साबित कर दी थी और अब स्पेशल 26 में भी वो कहानी को वास्तविकता के करीब रखकर उन्होंने अक्लमंदी का काम किया था।
लेकिन कुछ दिक्कत फ़िल्म की कहानी में है। दरअसल आपको पहले से पता होगा कि कहानी नकली सीबीआई अफसरों और उनके द्वारा लूटे गए लोगों से जुड़ी है। इसलिए फ़िल्म के पहले हिस्से में सिर्फ़ और सिर्फ़ यही दिखाई देगा कि किस सफ़ाई से अक्षय और अनुपम लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। इस दौरान कहीं भी ऐसा कोई हाई पॉइंट नहीं आता जहाँ आप वाह कह उठे। वैसे फ़िल्म कुछ जगह आपके चेहरे पर मुस्कुराहट ले आती है। अनुपम का अभिनय अच्छा है, अक्षय ने ठीक ठाक काम किया है, लेकिन अभिनय के मैदान में एक बार फिर बाजी मारी है Manoj Bajpai ने। जिमी शेरगिल और दिव्या दत्ता ने अपने अपने किरदारों के साथ न्याय किया है, लेकिन फ़िल्म की हीरोइन काजल और उनका किरदार अगर फ़िल्म में नहीं भी होता तो कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता। नीरज शायद कमर्शियल सिनेमा के बदलाव के आगे झुक गए। खैर, फ़िल्म का क्लाइमैक्स आपको वाकई चौंका देगा। फ़िल्म का बैकग्राउंड म्यूज़िक भी दमदार है। कुल मिलाकर देखने लायक है फ़िल्म स्पेशल 26 और इस फ़िल्म के लिए रेटिंग है three star according to NDTV India. Bollywood की सुपरहिट फ़िल्म स्पेशल 26 को ज़बरदस्त सफलता मिली थी। फ़िल्म की कहानी एक असली घटना पर आधारित थी, लेकिन फिल्मांकन के लिए कुछ बदलाव किए गए थे, जो कि अमूमन किए भी जाते हैं। फ़िल्म में किए गए इन बदलावों की जानकारी आज तक के सस्म ताहिर खान ने अपने क्राइम शो में दी थी। फ़िल्म में अक्षय कुमार ने जिस किरदार को निभाया था, उसके असल नाम का कोई सबूत नहीं है, लेकिन जाँच में उसे मोहन सिंह के नाम से जाना गया, क्योंकि छापा मारते समय उसने अपना परिचय सीबीआई अधिकारी मोहन सिंह के तौर पर दिया था। सरकारी दस्तावेजों में इस घटना का नाम 1987 ओपेरा हाउस हीस्ट दर्ज है। इसे परफेक्ट क्राइम भी कहा जाता है। घटना की शुरुआत मार्च 17, 1987 को हुई थी। नामी गिरामी अखबार में नौकरियों का इश्तेहार दिया गया था, जिसके अनुसार 50 पढ़े लिखे जागरूक ग्रेजुएट्स की ज़रूरत सिक्योरिटी अफसर के तौर पर है। इसमें योग्य युवाओं को अपने साथ अपने दस्तावेज़ और पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लाने के लिए भी कहा गया था। इंटरव्यू का पता मुंबई का मशहूर पाँच सितारा दी ताजमहल पैलेस कोलाबा था। 18 मार्च 1987 को बड़ी संख्या में युवक पाँच सितारा होटल में पहुँच गए। वहाँ युवाओं से कहा गया कि इंटरव्यू पड़ोस के एक बिल्डिंग में होगा। वहाँ से सभी युवा दिए गए पते पर पहुँच गए। यहाँ प्रक्रिया शुरू हुई। कुछ ही घंटे कड़े सवालों के बाद कुछ युवकों का फाइनल इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन हुआ। तब इन युवकों की मुलाकात अपने आप को खुफिया अधिकारी बताने वाले मोहन सिंह से हुई। इसी किरदार को अक्षय कुमार ने फ़िल्म में निभाया था। मोहन सिंह बिल्कुल अधिकारियों की तरह पेश आया। सभी का फाइनल इंटरव्यू हुआ और फिर आखिर में 26 लोगों का चयन किया गया। सभी को स्पेशल 26 बताते हुए अगले ही दिन छापे की ट्रेनिंग की बात कही गई। इसके बाद इन 26 को दोबारा होटल ताज कंटिनेंटल बुलाया गया। वहाँ मोहन सिंह ने सभी को सिलेक्शन की बधाई देते हुए बताया कि एजेंसी कैसे काम करती है, क्या ज़िम्मेदारी होती है और उनके काम में किस तरह के जोखिम होते हैं। इसी कड़ी में मोहन ने सभी को बताया कि आप सबको सुबह छापेमारी की ट्रेनिंग दी जाएगी। 19 मार्च को सुबह सबको बुलाया गया। तभी चयनित युवा तय समय पर होटल पहुँच गए।
यहाँ सभी को एक कार्ड दिया गया। इस कार्ड में क्राइम ब्रांच ऑफ इन्वेस्टिगेशन लिखा हुआ था। इसके बाद एक लग्जरी बस बुक की गई। इसमें सभी युवाओं को सवार करके मोहन सिंह लूट के लिए निकल पड़ा। दोपहर दो से ढाई बजे के करीब यह टीम मुंबई के मशहूर त्रिभुवन दास भीमजी जावेरी एंड सन्स के ओपेरा हाउस ब्रांच पर पहुँच गई। मोहन सिंह ने यहाँ दुकान के मालिक प्रताप जावेरी को एक सर्च वारंट दिखाया और बताया कि आपके खिलाफ सोने में मिलावट की शिकायत मिली है। प्रताप जावेरी ने पूरी तसल्ली कर लेने के बाद छापेमारी की अनुमति दे दी। अनुमति मिलते ही मोहन सिंह ने उनकी लाइसेंसी पिस्तौल कब्जे में ली, शटर गिराया और कैमरों को बंद कर दिया और सख्त हिदायत दी कि यहाँ से कोई बाहर नहीं जाएगा। करीब 45 मिनट तक आराम से सारा सामान एकत्र किया और आभूषणों को बाकायदा अलग अलग पॉली बैग में पैक किया। उसमें सरकारी मुहर लगाई और लेकर चलता बना। शोरूम से निकलने के बाद मोहन सिंह ने सभी युवाओं को बस में बैठकर इंतजार करने के लिए कहा और बताया कि मैं पड़ोस की एक दुकान में कार्रवाई के लिए जा रहा हूँ। वहाँ से आने के बाद सभी एक साथ आगे निकल लेंगे। कुछ समय बीत जाने के बाद जावेरी को शंका हुई। उन्होंने तुरंत पुलिस को सूचना दी और बताया कि सीबीआई के अधिकारी बड़ी संख्या में सोना लेकर गए हैं। पुलिस को भी संदेह हुआ। वह दुकान पहुँचे तो देखा कि दुकान के सामने एक बस में 26 युवा सवार हैं, जो कि खुद को सीबीआई अधिकारी बता रहे हैं। पूछताछ में सारा माजरा सामने आया। पुलिस तुरंत उस होटल पहुँची, लेकिन तब तक मोहन सिंह किसी अंधेरे में गायब हो चुका था। बेहद स्मार्ट, रौबदार और भाषा में दक्षिण भारत का असर के अलावा पुलिस के पास कोई जानकारी नहीं थी। कुछ शंकाओं के आधार पर पुलिस ने केरल से एक शख्स को गिरफ्तार किया, लेकिन उसे भी छोड़ना पड़ा। वहीं दुबई में एक टीम को भेजा गया, लेकिन वह भी खाली हाथ लौटी। इस घटना की जाँच कर रहे पुलिस अधिकारी अरविंद इनामदार को मलाल था कि वह लूट का पर्दाफाश नहीं कर सके। उन्होंने कहा कि अगर वह उस कथित मोहन सिंह को पकड़ेंगे तो एक बार जरूर पूछेंगे कि इतने परफेक्ट क्राइम को कैसे अंजाम दिया। 1980 के दशक में फर्जी सीबीआई और इनकम टैक्स अफसरों की लूट पर आधारित फिल्म स्पेशल 26 नकली और असली के बीच के द्वंद्व को दर्शाती है। यह फिल्म 80 के दशक में हुई कुछ सच्ची घटनाओं पर आधारित है। उस समय कुछ चालाक ठगों ने मिलकर प्रसिद्ध व्यापारियों और राजनेताओं को फर्जी सीबीआई या इनकम टैक्स अफसर बनकर लूट लिया था। इसी तरह 1987 में मुंबई में एक प्रसिद्ध ज्वेलरी शॉप पर भी इन लोगों ने फर्जी छापा डाला और लाखों रुपए के गहने अपने साथ ले गए। बवाल तो तब हुआ जब दुकान वालों को पता चला कि यह सीबीआई वाले नकली थे। फिल्म में अजय कुमार यानी अक्षय कुमार मुख्य किरदार में हैं, जो सीबीआई में भर्ती नहीं हो पाए, लेकिन वह एक ऐसी नकली टीम तैयार करते हैं जो भ्रष्ट मंत्रियों और ब्लैक मनी जमा करने वाले बिजनेसमैनों को अपना शिकार बनाती है। इस टीम के मुख्य शख्स आठ बच्चों का बाप पंजाबी शर्मा जी यानी अनुपम खेर, इकबाल यानी किशोर कदम और जोगेंद्र यानी राजेश शर्मा हैं।
फ़िल्म की शुरुआत में दिल्ली के एक मंत्री के घर अजय की टीम छापा मारने जाती है और इस फर्जी सीबीआई की मदद वहाँ असली पुलिस करती है। अजय तुगलक रोड थाने के सब इंस्पेक्टर रणबीर सिंह यानी जिमी शेरगिल को फ़ोन करके सफदरगंज चौराहे पर बुलाता है। लेडी पुलिस कांस्टेबल यानी दिव्या दत्ता और सिपाहियों के साथ रणबीर भी जय की टीम के साथ मिनिस्टर के घर पहुँचते हैं। सीबीआई की यह नकली टीम मंत्री के घर से ब्लैक मनी जब्त कर लेती है। थोड़ी देर बाद रणबीर सिंह को पता चलता है कि सीबीआई ने मंत्री जी के घर पर छापा नहीं मारा और मंत्री साहब करोड़ों का चूना लगने के बावजूद फ़िल्म में रिपोर्ट दर्ज कराने को तैयार नहीं। रणबीर और लेडी कांस्टेबल को सस्पेंड कर दिया जाता है। अब रणबीर का एक ही मकसद बचा है, इस टीम के सदस्यों का पता लगाकर अपनी बेगुनाही साबित करना। रणबीर के हाथ कुछ सबूत लगते हैं तो वह असली सीबीआई के पास पहुँचता है। यह case CBI inspector Wasim Khan यानी मनोज को दिया जाता है और यहीं से शुरू होती है असली कहानी की धरपकड़। निर्देशक नीरज पांडे इससे पहले ए वेडनेसडे जैसी सार्थक और बेहतरीन फ़िल्म बना चुके थे। छोटी सी कहानी में सभी किरदारों को बाखूबी पिरोना उन्हें अच्छी तरह आता है और इस फ़िल्म में भी उन्होंने यही किया। अभिनय की बात करें तो अक्षय कुमार ने इस फ़िल्म में अपने अभिनय का सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश की है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि यह फ़िल्म अक्षय की कुछ अच्छी फ़िल्मों में गिनी जाएगी। अनुपम खेर और मनोज बाजपेयी जैसे मंझे हुए कलाकारों ने साबित किया है कि क्यों उन्हें बॉलीवुड में अभिनय की चलती फिरती क्लास की तरह जाना जाता है। जिमी शेरगिल ने भी छोटी लेकिन महत्वपूर्ण भूमिका को सही ढंग से निभाया है। काजल बस अक्षय के हीरोइन के लिए हैं, उनके हिस्से में अधिक संवाद भी नहीं है। फ़िल्म का संगीत ठीक ठाक है, लेकिन ऐसा कोई गीत नहीं है जिसे आप सिनेमा हॉल से निकलने के बाद गुनगुना सके। फ़िल्म में रोमांस अधिक नहीं है, इसलिए हो सकता है कपल्स इस फ़िल्म से दूर ही रहें। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता अनुपम खेर सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं। उन्होंने अपनी एक ऐसी फ़ोटो शेयर की थी जो काफ़ी फनी थी, जिसे साझा करते हुए उन्होंने फैंस से सवाल पूछा था कि फ़िल्म के नाम का अंदाज़ा लगाइए। अभिनेता की इस पोस्ट पर फैंस ने comment की बौछार आ अभिनेता की इस पोस्ट पर फैंस के कमेंट्स की बौछार आ गई। यूज़र्स ने न सिर्फ़ मूवी का नाम बताया, बल्कि ये भी कहा कि ये उनकी फेवरेट मूवीज़ में से एक है। सोशल मीडिया पर भी मूवी का नाम ट्रेंड हो रहा था। दरअसल अनुपम खेर की ये फ़ोटो स्पेशल 26 मूवी का है, जिसमें अभिनेता के हाव भाव काफ़ी मज़ेदार लग रहे हैं। वह किसी होटल रूम में खड़े दिखाई दे रहे हैं। इसे शेयर करते हुए उन्होंने कैप्शन में लिखा था, फ़िल्म का नाम बताओ। अनुपम खेर का ये पोस्ट इतना वायरल हो गया था कि ट्विटर पर सुबह से ही स्पेशल 26 ट्रेंड हो रहा था। यूज़र्स ने इसे बेस्ट और अपनी फेवरेट मूवी बता रहे थे। स्पेशल 26 की बात करें तो नीरज पांडे द्वारा लिखित और निर्देशित ये मूवी साल 2013 में रिलीज़ हुई थी। इसकी कहानी 1987 के ओपेरा हाउस डकैती पर आधारित है, जहाँ सीबीआई अधिकारियों के रूप में एक समूह ने बॉम्बे में जौहरी पर आकर छापेमारी की थी। इसमें अक्षय कुमार, मनोज बाजपेयी, काजल अग्रवाल, जिमी शेरगिल Anupam Kher और दिव्या दत्ता ने मुख्य भूमिका निभाई थी। इस मूवी को दर्शकों ने खूब सराहा था। इसे बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता हासिल हुई थी। अनुपम खेर सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, जिन्होंने अपनी फिल्म के करियर में 500 से ज़्यादा मूवीज़ में काम किया है। उन्हें दो बार नेशनल फिल्म अवार्ड, पद्मश्री और पद्म भूषण से नवाजा जा चुका है। उन्होंने गंभीर से लेकर कॉमेडी तक के रोल निभाए हैं। उन्होंने सारांश, राम लखन, लम्हे, डर, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, baby, M S Dhoni, a Wednesday जैसी फिल्मों में काम किया है। आठ फरवरी 2013 को फिल्म स्पेशल 26 दर्शकों के बीच आई थी। इसमें अक्षय कुमार ने मुख्य भूमिका निभाई थी। नीरज पांडे फिल्म के निर्देशक थे। इस फिल्म को न सिर्फ दर्शकों बल्कि समीक्षकों से भी शानदार प्रतिक्रिया मिली थी। इसमें अक्षय के अभिनय को बेहद सराहा गया था। हालांकि पहले जिन्होंने इस रोल में दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। स्पेशल 26 की कहानी ने दर्शकों का दिल जीत लिया, लेकिन अक्षय को यह पसंद नहीं थी। यह फिल्म में काम करने को लेकर आश्वस्त नहीं थे, लिहाजा उन्होंने पहली बार में फिल्म का हिस्सा बनने से मना कर दिया था। खुद एक इंटरव्यू में अक्षय ने यह बताया था कि जिन्होंने कहा, मैं शुरुआत में इस फिल्म के लिए ना कह दिया था। नीरज पांडे को मेरा चार पाँच महीने इंतजार करना पड़ा, हालांकि फिर मैं इसके लिए राजी हो गया। स्पेशल 26 के लिए अजय देवगन और अभिषेक बच्चन के नाम पर विचार किया गया था। हालांकि आखिरकार यह किरदार अक्षय की झोली में गिरा, जो फिल्म के लिए नीरज पांडे की पहली पसंद थे। इससे पहले नीरज ने ए वेडनेसडे का निर्देशन किया था। स्पेशल 26 कुछ सच्ची घटनाओं से प्रेरित होकर बनाई गई है। फिल्म एक ऐसे गिरोह की वारदातों की कहानी है जो नकली सीबीआई बनकर भ्रष्ट अफसरों और बड़े दुकानदारों के यहाँ छापा डालकर उन्हें लूटता है। इसमें दो कहानियां हैं, एक नकली सीबीआई की लूट वारदातों की और दूसरी असली वर्सेस नकली सीबीआई के बीच होने वाली आंख मिचौली की। यह फिल्म 80 के दौर में नकली सीबीआई द्वारा एक बड़ी दुकान पर लूट की असली घटना पर आधारित है। स्पेशल 26 का तमिल रीमेक भी बन चुका है। फिल्म को काफ़ी बड़े स्तर पर रिलीज किया गया था। तमिल में ज्ञाना वेला राजा ने यह फिल्म बनाई और विघ्नेश शिवन ने इसके निर्देशन की कमान संभाली थी। इसमें सुपरस्टार सूर्या, रामाकृष्णन, कार्तिक और कीर्ति सुरेश ने अहम भूमिका निभाई थी। फिल्म का नाम थाना सुरंधा कोट्टम यानी एस टी के रखा गया था। यह फिल्म दुनिया भर में 12 जनवरी 2018 को सिनेमाघरों में आई थी। मध्य प्रदेश के इंदौर में फर्जी आयकर विभाग की टीम बनकर 80 लोगों से 70 लाख रुपए ठगी करने का मामला सामने आया था। पुलिस ने अक्षय कुमार की फिल्म स्पेशल 26 की तर्ज पर नकली अधिकारियों की टीम तैयार कर आयकर विभाग के समांतर उसी नाम से इन्वेस्टिगेशन विंग खड़ी करने वाले गिरोह को पकड़ा था। फर्जी आयकर विभाग का संचालन रिटायर्ड क्लर्क का बारहवीं फेल बेटा देवेंद्र डाबर कर रहा था। उसके साथ चार और भी लोग शामिल थे। रिटायर्ड क्लर्क के बेटे ने अपने साथियों के साथ एक मकान को किराए पर लेकर ऑफिस खोला था। फर्जी आयकर विभाग की टीम ने उन लोगों ने करीब 70 से 80 युवाओं की भर्ती की। इस भर्ती में उन्होंने युवाओं से नौकरी के नाम पर 70 लाख रुपए हड़प लिए। देवेंद्र डाबर इस गिरोह को पिछले पाँच सालों से चला रहा था। वह खुद को आयकर विभाग का मुख्य जांच अधिकारी बताता था।
मोटी रकम लेकर वह अपने विभाग में युवकों की भर्ती कराता था, फिर उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता। शपथ पत्र में नौकरी करने वाले युवाओं के लिए शर्त होती थी, जो विभाग की गोपनीयता भंग करेगा उसे आयकर कानून के तहत पचास हजार रुपये का अर्थदंड और एक साल की सजा होगी। इस डर की वजह से कोई युवक अपना मुंह नहीं खोलता था। देवेंद्र डाबर ने अपनी फर्जी आयकर विभाग की टीम में शुभम नामक युवक को पच्चीस हजार रुपये लेकर नौकरी दी थी। शुभम को फील्ड अफसर का पद मिला था, लेकिन वेतन एक बार ही मिला। इससे नाराज होकर शुभम ने देवेंद्र का साथ छोड़ दिया। शुभम ने शक होने पर पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने मुख्य आरोपी देवेंद्र के साथ सुनील मंडलोई, रवि सोलंकी, दुर्गेश गहलोत और सतीश गावड़े हैं। पुलिस ने आरोपियों के पास से आईडी, सील, नियुक्ति पत्र, आदेश पत्र, रजिस्टर, लैपटॉप, प्रिंटर, मोबाइल, आयकर विभाग की प्लेट लगी गाड़ी, एयर गन, वर्दी, बैच और भारत सरकार की वर्दी, माई बेल्ट बरामद किए थे। साल 2013 में आई फिल्म स्पेशल 26 तो आपको याद होगी, जिसमें अक्षय कुमार ने सीबीआई ऑफिसर का किरदार निभाया था। ये तो फिल्मी दुनिया की कहानी थी, लेकिन वास्तविक जीवन में भी स्पेशल 26 की थीम पर धोखा देने वाले इंजीनियर पकड़े गए थे। मामला राजधानी दिल्ली के मालवीय नगर का है। मोहल्ले के एक घर में छापा मारने पहुंचे फर्जी इनकम टैक्स अफसरों की घर वालों ने जमकर धुनाई कर दी। सफारी कार में सवार होकर पहुंचे ये लोग जांच पड़ताल के नाम पर कारोबारी के घर में घुस गए। शक होने पर फर्जी अफसरों पर घर वालों के साथ साथ मोहल्ले वालों ने भी हाथ साफ किया। जानकारी के मुताबिक बॉलीवुड फिल्म स्पेशल 26 की तर्ज पर कारोबारी रमेश चंद्र के घर रेड डालने आयकर विभाग के सात फर्जी अफसर पहुंचे थे। स्थानीय लोगों के मुताबिक संबंधित घर के साथ ही आरोपियों ने सुबह पूरे इलाके की रेकी भी कर ली थी। सफारी कार में से सात लोग बाहर निकले और एक शख्स हाथ में फाइल लेकर सबसे आगे चलने लगा। दो आरोपी घर के बाहर खड़े रहे और अंदर जाने से बाहरी लोगों को रोकते रहे। फर्जी अफसर ढाई घंटे तक घर में कागजी पड़ताल करते रहे और कारोबारी के घर वालों को टॉयलेट तक नहीं जाने दे रहे थे। फर्जी आयकर अफसरों ने कारोबारी के घर से करीब 20 लाख रुपए और ब्लैक बोतल की महंगी शराब जब्त कर ली। वह रुपए और शराब अपने साथ ले जाने वाले थे। उधर छापे की खबर सुनकर कारोबारी के घर के बाहर लोगों की भीड़ उमड़ने लगी। वहीं जब कुछ देर तक रमेश चंद्र का शोरूम खुला तो उनके घर के बाहर ग्राहक और कर्मचारी इंतजार करने लगे। घर वालों को उन फर्जी अफसरों की बातों से शक हुआ और उन्होंने चिल्लाना शुरू कर दिया। इसके बाद बाहर खड़े दो फर्जी अफसरों को धक्का देकर पड़ोसी और शोरूम के नौकर घर के अंदर दाखिल हो गए और फर्जी अफसरों पर टूट पड़े। आरोपी भाग नहीं पाए, इसलिए घर वालों ने गेट बंद कर दिया और फिर उसके बाद शुरू हुई पिटाई। महिलाओं के हाथ से जो सामान था वही उन्होंने फेंक कर मारा तो घर के लोग लाठी डंडों से मारने के लिए भिड़ गए। तीन फर्जी अफसरों के लोगों को इतना मारा कि लाठी डंडे तक टूट गए। सूचना मिलने पर पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में ले लिया और उन्हें थाने ले गई। पूछताछ में पता चला कि सभी आरोपी दिल्ली एनसीआर के रहने वाले हैं। इनमें से तीन गोविंद, योगेश और अमित इंजीनियर हैं। वहीं जिस सफारी कार में सवार होकर ये लोग आए थे वो सफारी कर्नल रैंक के अधिकारी की थी।
दिल्ली पुलिस ने स्पेशल 26 मूवी से इंस्पायर होकर लूट की वारदात को अंजाम देने वाले एक गैंग के चार मेंबर्स को गिरफ्तार किया था। दरअसल इस गैंग के सदस्य हैं जिनमें दो महिलाएं भी शामिल हैं। गैंग के सदस्य दिल्ली पीतमपुरा इलाके में रहने वाले एक नामी डॉक्टर के घर सीबीआई ऑफिसर बनकर पहुंचे और घर से करीब 35 लाख रुपए और 5 लाख रुपए की ज्वेलरी लूट ली। यह गैंग सीबीआई ऑफिसर बनकर लूट की वारदात को अंजाम देने में कामयाब हो गया था, लेकिन इस वारदात के बाद उन्होंने डॉक्टर के ड्राइवर को उनके क्लिनिक साथ चलने के लिए बोला, जिससे वहां भी सर्च ऑपरेशन कर सके। दरअसल इस गैंग की कोशिश थी कि वह अपने आप को सीबीआई अफसर इस तरीके से दिखाए कि डॉक्टर और उनके परिवार को किसी पर शक न हो। इसके बाद जब यह गिरोह डॉक्टर के ड्राइवर को साथ लेकर मौर्य एनक्लेव स्थित क्लिनिक की तरफ जा रहा था, तभी डॉक्टर के ड्राइवर ने पुलिस को देखकर शोर मचा दिया। इसके बाद दिल्ली पुलिस के मौर्य एनक्लेव थाने की पुलिस ने इनका पीछा करके चारों को पकड़ लिया। पुलिस ने जब चारों को पकड़ा तब भी ये अपने आप को सीबीआई अफसर बता रहे थे। इन्होंने पुलिस वालों को फर्जी सीबीआई कार्ड भी दिखाए, लेकिन पुलिस जब इन्हें थाने लेकर पहुंची और जांच की तो पता चला कि इनके आई कार्ड नकली हैं और यह गैंग नकली सीबीआई अफसर बनकर इस तरह के वारदातों को अंजाम दे रहा था। पुलिस के मुताबिक इस गैंग के सरगना का नाम अमित है और इसने अपने साथियों को साथ लेकर इस वारदात को अंजाम दिया था। पुलिस ने उनसे पूछताछ करके यह भी पता किया था कि इससे पहले वह कहां-कहां और किस तरीके से सीबीआई अफसर बनकर वारदातों को अंजाम दे चुके हैं।
स्पेशल 26 एक सस्पेंस थ्रिलर है। अजय यानी अक्षय कुमार और शर्मा यानी Anupam Kher, जोगिंदर यानी राजेश शर्मा और इकबाल यानी किशोर कदम एक गुट की तरह काम करते हैं। एक ऐसा गुट जो नकली सीबीआई अधिकारियों का वेश धारण कर जगह जगह रेड डालते हैं और फिर सारा माल लेकर उड़ जाते हैं। एक ऐसे ही रेड में नकली सीबीआई वाले सारा माल लेकर फुर्र हो जाते हैं और फंस जाता है असली पुलिस वाला रणबीर सिंह यानी जिमी शेरगिल। रणबीर को इस बात का एहसास होता है कि उसे बेवकूफ़ बनाया गया है। तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। रणबीर को उसकी लापरवाही के लिए उसके पद से निलंबित कर दिया जाता है। रणबीर बार बार ये कहता है कि उसकी कोई गलती नहीं है, लेकिन एक भी नहीं सुनी जाती। तभी वो असली सीबीआई का सहारा लेता है ताकि वो नकली सीबीआई वालों को पकड़ सके। Manoj Bajpai से वादा करता है कि वो उस नकली गुट को पकड़ने में जी जान लगा देगा। इस बीच नकली सीबीआई बनकर अजय और शर्मा अपनी रेड जारी रखते हैं और हर बार इसलिए बच जाते हैं क्योंकि उनके घर में रेड पड़ती है। वो इस डर से पुलिस में शिकायत दर्ज नहीं करवाते क्योंकि ऐसा करने से उनके काले धन की सच्चाई सबके सामने आ जाएगी। रणवीर सिंह किसी तरह से शर्मा का पता लगाने में कामयाब हो जाता है। तो क्या शर्मा अपना मुंह असली सीबीआई अफसर के आगे मुंह खोल देता है? क्या वसीम अजय को पकड़ने में कामयाब हो जाता है या फिर अजय वसीम से ज़्यादा शातिर साबित होता है? क्या शर्मा अजय को अपनी और वसीम की मुलाकात के बारे में बताता है? शर्मा का पता लगाने के बाद रणवीर सिंह की इस पूरे प्रकरण में कोई भूमिका रहती है या नहीं, यही सस्पेंस के साथ दिखाया गया है। निर्देशक नीरज पांडे की पटकथा जो कौतूहल है वो दर्शकों को कहानी से बांधे रखता है, लेकिन फिल्म में कई ऐसे पल हैं जो लंबे दृश्यों की वजह से फिल्म की गति को धीमा कर देते हैं। नीरज की कहानी में एक सवाल ऐसा है जिसका जवाब ढूंढने की कोशिश शायद हर दर्शक करे, यही कि रणबीर सिंह ने असली सीबीआई से नकली सीबीआई की शिकायत क्यों की।
जो शिकायत कहानी की शुरुआत में सही लगती है, वही शिकायत सस्पेंस के खुल जाने पर व्यर्थ लगने लगती है। कहानी में अगर असली सीबीआई को शामिल ना भी किया जाए और सारी धरपकड़ अकेले रणवीर सिंह ही कर ले तो भी फिल्म की कहानी आसानी से आगे बढ़ सकती है। मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि फिल्म में जो भी कमियाँ हैं वो अंत में आती हैं, जिसकी वजह से दर्शक अंत तक फिल्म में डूबे रहते हैं। लेकिन जब एक बार ये कमियाँ, छोटी नहीं बड़ी कमियाँ दर्शकों के सामने आती हैं तो ये दर्शक को बड़ा परेशान करती हैं। फिल्म में जो अक्षय कुमार और काजल अग्रवाल के बीच प्रेम प्रसंग दिखाया गया है वो भी बहुत कमज़ोर है। स्पेशल 26 में अगर कुछ और हल्के फुल्के पल और अच्छा संगीत होता तो शायद फिल्म जनता को और भी पसंद आती। फिल्म के संवाद जो खुद नीरज पांडे ने लिखे हैं अच्छे हैं। अक्षय कुमार ने बड़ी ही सरलता से एक नकली सीबीआई अफसर का किरदार निभाया है। काजल अग्रवाल को अक्षय की प्रेमिका के रूप में फिल्म में कुछ खास कर पाने का मौका नहीं मिला। अनुपम खेर भी बढ़िया हैं। जिमी शेरगिल ने भी अपना किरदार बहुत ही असरदार तरीके से निभाया है। जहां तक बात आती है मनोज बाजपेयी की, तो एक असली सीबीआई अफसर की भूमिका को बहुत ईमानदारी के साथ निभाया है उन्होंने। राजेश शर्मा और किशोर कदम का काम भी तारीफ के लायक है। मैं कहूँगा कि नीरज पांडे का निर्देशक उनकी पटकथा लेखन से बेहतर है। हाँ, ये ज़रूर है कि उनके दृश्य बड़े ही लंबे होते हैं और उनमें ज़रूरत से ज़्यादा बारीकियों पर ध्यान दिया जाता है, लेकिन इसके बावजूद वो कहानी में कौतूहल को बरकरार रखने में कामयाब रहे हैं। फिल्म का संगीत बेहतर हो सकता था। गोरे मुखड़े पे जो कि हिमेश रेशमिया द्वारा गाया गया था, एक अच्छा गाना है। कौन मेरा मधुर लेकिन धीमा गीत है। फिल्म के बाकी गीत जिन्हें एम करीम ने धुन किया है साधारण हैं। गीतों में इरशाद कामिल के बोल भी साधारण ही हैं। हालांकि गणेश आचार्य का नृत्य निर्देशन अच्छा है। फिल्म का बैकग्राउंड संगीत सुरेंद्र सोढ़ी ने दिया है, जो कि बहुत ही भड़कीला है। बॉबी सिंह का कैमरा वर्क अच्छा है। अब्बास अली मुगल का एक्शन भी ठीक ठाक है। फिल्म की एडिटिंग जो कि श्री नारायण सिंह ने की है, थोड़ी और बढ़िया हो सकती थी। स्पेशल 26 यू तो एक मनोरंजक फिल्म है, लेकिन इसकी अपनी कमियां हैं। टिकट खिड़की पर इस फिल्म का डिस्ट्रीब्यूटर के लिए फायदेमंद साबित होना मुश्किल है, क्योंकि फिल्म को निर्माताओं से एक महंगे दाम पर लिया गया है, करीब 36 से सैंतीस करोड़ रुपए में। हाँ, ये जरूर है कि निर्माता फिल्म से पैसा कमा लेंगे। अक्षय कुमार राउडी भी हैं और खिलाड़ी भी। अब तो अपनी नई फिल्म स्पेशल 26 में ठग भी बनने जा रहे थे। वह भी ऐसे वैसे ठग नहीं, बल्कि करोड़ों रुपए की चोरी करने वाले नकली सीबीआई अफसर। जी हाँ, स्पेशल 26 में अक्षय कुमार एक अलग किरदार में नजर आए थे। कैसी है फिल्म, कैसा है उनका किरदार, ये खुद बताए थे अक्षय कुमार। जब उनसे पूछा गया कि ऐसी स्क्रिप्ट के साथ फिल्म बनाने में आपको रिस्क तो नहीं लगा, तो अक्षय कुमार ने जवाब दिया, बिल्कुल नहीं। मैंने पहले भी नए निर्देशकों के साथ काम किया। फिल्म के निर्देशक नीरज पांडे को उनकी फिल्मों की संख्या से कम नहीं, बल्कि उनकी फिल्म के कंटेंट से आंकिए। मैं ए वेडनेसडे देखी है, कमाल की फिल्म बनाई थी उन्होंने। यही जादू वह इस फिल्म में दोहराएंगे। फिर उनसे पूछा गया कि आपका किरदार आपकी
अब तक की फिल्मों से थोड़ा अलग रहा है। तो इस पर अक्षय कुमार ने जवाब दिया, फिल्म के किरदार के बारे में मैं बताना चाहूँगा कि मैं पक्का वाला ठग हूँ और लोगों को चकमे देता हूँ। मेरे साथ अनुपम खेर हैं जो कि काफ़ी दिलचस्प किरदार निभा रहे हैं। फिल्म में आप ध्यान दोगे तो आप खुद महसूस करोगे कि नीरज ने यह दिखाने की कोशिश की है कि कैसे एक आम आदमी यानी कि कॉमन मैन भ्रष्ट नेताओं ने उनका काला धन लूटता है। इस फिल्म की कास्टिंग को लेकर भी काफ़ी चर्चा है। मनोज बाजपेयी, अनुपम खेर, जिमी शेरगिल सभी अच्छे कलाकार माने जाते हैं। फिर अक्षय से पूछा गया कि इस फिल्म की कास्टिंग को लेकर काफ़ी चर्चा है। मनोज बाजपेयी, अनुपम खेर, जिमी शेरगिल सभी अच्छे कलाकार माने जाते हैं, तो कैसी रही आप सबकी ट्विनिंग? इस पर अक्षय कुमार कहते हैं कि नीरज के इस फिल्म में कोई सुपरस्टार नहीं चुना है। तो इस पर अक्षय कुमार ने कहा कि नीरज ने इस फिल्म में कोई सुपरस्टार नहीं चुना है, क्योंकि मैं खुद को भी सुपरस्टार नहीं मानता। इस फिल्म का हर कलाकार खास है, कोई एक भी हटता है तो मज़ा नहीं आता। मनोज की फिल्में मैं देखता रहा हूँ, उनकी हर फिल्म आपको सिखाती है। जिमी भी कमाल का एक्टर है, तो नीरज ने सबको मिलाकर एक फिल्म बनाई है। हर आदमी का काम महत्वपूर्ण है। फिर उनसे पूछा गया कि हमने सुना है कि आपने पहले फिल्म को हाँ नहीं कहा था। इस पर अक्षय कुमार ने कहा था, यह सच है कि जब मैंने स्पेशल 26 की स्क्रिप्ट पहली बार पढ़ी तो यह मुझे समझ नहीं आई थी। फिल्म की स्क्रिप्ट में इतने ट्विस्ट थे कि मैं बिल्कुल चकरा गया था। शुरुआत में कहानी मुझे समझ में नहीं आई, लेकिन बाद में मैंने इसे बार बार पढ़ा तो यकीन हो गया कि कहानी कमाल करेगी। फिर मैंने नीरज के साथ फिल्म पर लंबा डिस्कशन किया। उन्होंने मुझे पूरी कहानी समझाने के साथ मेरा किरदार समझाया। फिर मुझे अपना किरदार भी अच्छा लगने लगा और फिल्म भी। फिल्म की कहानी मुंबई ओपेरा हाउस में हुई एक सच्ची घटना पर आधारित फिल्म है, जहां नकली सीबीआई ऑफिसर बनकर एक शख्स ने सबको चकमा दे दिया था। उन्होंने करोड़ों रुपए के गहने चुरा लिए थे। वर्ष 1987 में घटित इस घटना को नीरज ने जैसे पर्दे पर उतारा है, आप उसे देखकर दंग रह जाएंगे। फिल्म की न सिर्फ कहानी बल्कि किरदार भी काफ़ी रोचक हैं और जिस तरह से वह चोरी होती है और वे चोर चकमे देते हैं, मज़ेदार लगा सब। मुझे पूरा विश्वास है कि यह कहानी लोगों ने पहले कभी नहीं देखी होगी और किसी फिल्म से इसकी तुलना हो ही नहीं सकती। फिर अक्षय से पूछा गया कि हमने सुना है कि फिल्म की स्क्रिप्ट आपको इतनी पसंद आई थी कि आपने काफ़ी कम मेहनताना लिया। इस बारे में अक्षय ने कहा कि इस बारे में आप नीरज से पूछिए, वे बताएंगे। मेरे प्रोडक्शन की फिल्म होती तो मैं पैसे का हिसाब किताब रखता। फिर उनसे पूछा गया कि आप इतनी व्यस्तताओं में परिवार को कितना वक्त दे पाते हैं। इस पर अक्षय ने कहा, बेटी भी समझ गई है कि पापा कितने बिजी रहते हैं, शिकायत नहीं करती, लेकिन मैं हमेशा की तरह आज भी मुंबई में शूटिंग करता हूं तो सात बजे घर लौट जाता हूं, तो बेटी के साथ वक्त बिताने का मुझे पूरा वक्त मिलता है, तो ना बीबी को शिकायत होती है और ना बच्ची को। फिर उनसे पूछा गया कि सुनने में आया है कि आप सुपरस्टार होकर भी आप जेब में अधिक पैसे नहीं रखते।
इस पर अक्षय ने कहा, हाँ, सिर्फ पॉकेट में पाँच हज़ार रुपये होते हैं मेरे पास, ज़्यादा पैसों का क्या करूँ। कार में पेट्रोल बीबी भरवा देती है, शूटिंग के वक्त सारा खर्चा हमारे प्रोड्यूसर उठाते हैं। पार्टी की आदत नहीं है तो फिर पैसे तो बचेंगे ही, सो कम पैसे रखता हूँ। फिर उनसे पूछा गया कि इन दिनों आपके प्रोडक्शन हाउस से मराठी फिल्में बहुत बन रही हैं, मराठी भाषा से लगाव की कोई खास वजह? इस पर अक्षय कुमार कहते हैं, नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं अच्छी फिल्मों का निर्माण करना चाहता हूँ और वही कर रहा हूँ। सो मैं बहत्तर माइल्स के अलावा एक और मराठी बना रहा हूँ, तनीषा है उसमें। बस अच्छी कहानी मिलती जाएगी, फिल्में बनाता जाऊँगा। फिर उनसे पूछा गया कि अब तक किसी आईपीएल टीम के बॉस नहीं बने। इस पर उन्होंने कहा कि मुझे हॉकी में दिलचस्पी है तो उनकी टीम में कोई आईपीएल जैसी नहीं है। फिर फिल्मों के अलावा मैं दूसरी बातों पर फोकस नहीं करना चाहता। स्थान जवेरी बाजार, मुंबई। रोज तरह मुंबई के ओपेरा हाउस इलाके के जावेरी बाजार में सब कुछ सामान्य था। रोज की तरह दुकानों के शटर खुल रहे थे और चाय की गुमटियों पर हमेशा की तरह भीड़ लगी थी। अचानक एक जौहरी की दुकान में सीबीआई का छापा पड़ा। लेकिन तब कौन जानता था कि सीबीआई और इनकम टैक्स के नाम से पड़ा यह छापा नकली था। कहते हैं दो तीन घंटे तक ना कोई दुकान के अंदर जा पा रहा था और ना कोई दुकान के बाहर आ पा रहा था। सीबीआई और इनकम टैक्स के छापे के नाम पर चोर लुटेरों ने दुकान खाली कर दी। अक्षय कुमार, अनुपम खेर, Manoj Bajpai जैसे सितारों से सजी फिल्म स्पेशल 26 इसी घटना से प्रेरित है। ए वेडनेसडे जैसी फिल्म बनाने के बाद डायरेक्टर नीरज पांडे की ये फिल्म स्पेशल 26 इसलिए है क्योंकि आज तक दुनिया ये नहीं जान पाई कि वो कौन 26 लोग थे जिन्होंने छापा मारा और आज तक उनमें से किसी का सुराग नहीं मिला। यकीन मानिए, इलाके के लोगों को हवा तक नहीं लगी थी। उन्हें अगले दिन अखबार और टेलीविज़न देखकर पता चला कि उनके इलाके का जौहरी लूट लिया गया है। छापा मारने वाले 26 लोग थे, सारे के सारे फर्जी, लेकिन कमाल का तालमेल था। एक भी कमज़ोर कड़ी किसी के हाथ नहीं लगी। ठगी के इतिहास में इतना शातिर ठग की दुनिया को आज तक उसकी सूरत तो छोड़िए उसका नाम तक नहीं पता। 25 साल हो गए अब उनकी सुपर ठगी को, अब तो सिर्फ बातें ही बची हैं, सिर्फ किस्से सुनाए जाते हैं उन ठगों के। तो क्या उस वारदात का कोई पुलिस रिकॉर्ड नहीं है? 25 साल पुराना केस है, मुंबई के डीबी मार्ग पुलिस स्टेशन में। अब उस स्पेशल 26 केस की फाइल का कोई पता नहीं। पुलिस कहती है हमारे पास इस वक्त सिर्फ 20 साल पुराना रिकॉर्ड ही है। लेकिन हाँ, ये सच है कि आईपीसी की धारा 420, 471 और 34 जैसी कई संगीन धाराओं के तहत अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। पहले इस मामले की तफ्तीश पुलिस ने की और फिर मामला 1987 को सीबीआई को ट्रांसफ़र कर दिया गया और मामले की जांच का जिम्मा दिया तब के सीबीआई क्राइम ब्रांच के अफसर सोनार को। सीबीआई भी हवा में हाथ पैर चलाकर रह गई, लेकिन शातिर ठगों की गंध भी नहीं मिली। जाहिर है पुलिस अब उस बारे में बात करे तो क्या करे, लेकिन हाँ, उसने यह ज़रूर बता दिया कि 19 मार्च 1987 की इस फर्जी रेड की फाइल को ए श्रेणी में रखा गया है, यानी कि केस दर्ज हुआ लेकिन जांच किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी।
सुपर ठगों ने पूरी तैयारी कर रखी थी। उनके पास उन नेताओं और कारोबारियों की लिस्ट थी, जिनके पास जमकर काला धन था। शायद यही वजह है कि उनके सिर्फ तेरह मामले ही सामने आ पाए। बाकी कितने लोगों को उन्होंने लूटा ये तो नहीं जाने। अस्सी का दशक काले धन रखने वाले राजनेता और कारोबारियों के लिए किसी मुसीबत से कम नहीं था, क्योंकि ठग अच्छी तरह जानते थे कि उनके करतूत की शायद कोई पुलिस में शिकायत ना करे। उन ठगों के बारे में सिर्फ अंदेशा था कि उन स्पेशल 26 में कोई ना कोई जरूर सीबीआई का रिटायर्ड अधिकारी रहा होगा, कोई रिटायर्ड इनकम टैक्स ऑफिसर, वरना किसे पता किसके पास कितना नकद मिलेगा और कितने की संपत्ति। हड़कंप इतना मच गया कि सरकार काला धन निकालने के तरीके खोजने लगी। स्पेशल 26 का सबसे दिलचस्प किस्सा यह है कि एक बार ठगी में उन्होंने असली पुलिस अधिकारी को अपने ऑपरेशन में शामिल कर लिया था और जब तक असली पुलिस वालों को यह पता चला कि ठगों ने उससे भी अपने अपराध में शामिल किया था, तब तक उनके पाँव के नीचे ज़मीन खिसक चुकी थी। चौंकाने वाली बात यह थी कि स्पेशल 26 के लिए जो टीम बनाई गई थी, उसके लिए बाकायदा अखबार में विज्ञापन दिया गया था। कहते हैं जिन लोगों को उस सुपर ठग ने अपने ऑपरेशन में शामिल किया, उनको इस बात की भनक नहीं थी कि सीबीआई के नाम पर उनसे फर्जी छापा मरवाया जा रहा था। नेता हो या कारोबारी, जो चोर होगा वही डरेगा। उसी डर को ठगों ने अपना हथियार बना लिया और धड़ाधड़ उनकी नापाक दौलत को अपने नाम कर लिया और एक ऐसी दुनिया में जाकर छुप गए जहां तक पहुंचने की हिम्मत किसी ने नहीं की, और अगर करते तो पता नहीं और क्या क्या राज खुल जाते। शायद यही वजह है कि अस्सी के दशक की ठगी के वह मामले आज भी ए श्रेणी में हैं, यानी कि जिनका कोई नतीजा नहीं निकला। हिंदुस्तान का सिनेमा बदल रहा है। रियल किस्से अब रील पर हिस्सा बन रहे हैं। तोता मैना की कहानी पुरानी हो रही है। सिनेमा आईना बनकर सामने आ रहा है।